जी के मस्ती एम एस में आपका फिर एक बार स्वागत है। टेनिसन का जो फर्स्ट और सेकेंड पार्ट आपने देखा, 35 क्वेश्चंस सेकेंड पार्ट में हो गए थे और फर्स्ट पार्ट में पूरा जीवन परिचय टेनिसन का देखा। 36 क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। Tennyson's favourite poem is, Tennyson की सबसे प्रिय कविता जो थी इन प्रिंसेस थी या मॉड थी या इन मेमोरियम थी, तो सबसे फेमस जो पोएम थी वो थी मॉड। मॉड कविता जो मोनो एक ड्रामा था जो 1855 में लिखा गया था। और इन प्रिंसेस जो है आप लोगों ने जाना था, प्रिंसेस एक एमेडली थी जो सैटायर थी वुमेन्स हायर एजुकेशन पर, और ये लिरिक्स में लिखी गई थी 1847 में। डब्ल्यू एस गिलबर्ट ने इस पर दो बार इसको अडेप्ट किया, एक बार इन प्रिंसेस 1870 और इन प्रिंसेस एडा 1884 में। इन मेमोरियम 1850 में सबसे प्रसिद्ध कविता ये जो ए एच एच हैलम को समर्पित करते हुए प्रकाशित की। इससे क्वीन विक्टोरिया बहुत प्रभावित थी, क्योंकि क्वीन विक्टोरिया का पुत्र जो ख़त्म हो गया था तो दुख की बात में अपने दुख की सहानुभूति करके रानी विक्टोरिया बहुत टेनिसन से प्रसन्न थी। और तब इनको 1850 में विलियम वर्ड्सवर्थ के बाद में पोएट लॉरेट बनाया गया था, राष्ट्रकवि बनाया गया था। अगला question, the poem is to Virgil is from the pen of. To Virgil जो पोएम है वो किसने लिखी है? तो टू वर्जिल पोएम जो है टेनिसन ने लिखी है, टेनिसन ने लिखी है। अगला है, I salute thee Mantovano, I that loved thee since my day began, wielder of the stateliest measure ever moulded by the lips of man. ये लाइनें मैंटोवैनो इज, मतलब इन लाइनों में जो लिखा है आई सैल्यूट थी, मैं तुम्हें प्रणाम करता हूँ, मैंटो मैनो मैंटोवैनो आई दैट जो प्रेम करता है तुम्हें, सिंस माई डे बिगेन, जब मेरे दिन प्रारंभ हुए थे तब से मैं तुम्हें प्रेम करता हूँ, तुम्हें सैल्यूट करता हूँ, wielder of the stateliest measure ever moulded by the lips of man. इसमें मैंटोवैनो जो है वो एक क्या है, वर्जिल है। क्या है? वर्जिल है। अगला है the poem the poem to Virgil was composed by Tennyson on the occasion of Virgil's. Virgil to Virgil poem जो है वो कंपोज्ड की गई टेनिसन द्वारा वर्जिल के किस समय पर? तो लिखा है NINTH सेंचुरी सेलिब्रेशन, उन्नीसवीं सेंटेनरी सेलिब्रेशन पर इनकी ये कविता लिखी गई। अगला है a white haired shadow roaming like a dream, ये लाइन जो है यूलाइसेस से है। This, this line of Tennyson appears in Ulysses. White haired shadow roaming like a dream, ये लाइन जो है यूलाइसेस से है, लेकिन किसके लिए कहा गया है? टाइथोनस के लिए। अगला है Tithonus was the brother of, Tithonus भाई था, किसका भाई था? तो प्राइम का भाई था। किसका? प्राइम का भाई, भाई था। Tithonus was loved by the Greek goddess of dawn named. Tithonus, Tithonus Greek देवी के द्वारा प्रेम किया जाता था उसको, टाइथोनस को। उस ग्रीक देवी का नाम बताइएगा। तो ग्रीक देवी का नाम टाइथोनस से जो प्रेम करती थी उसका नाम है एरोरा। एरोरा, एरोरा नाम की देवी जो थी ग्रीक, वो टाइथोनस से प्रेम करती थी। नेक्स्ट है the problem of bigamy and the issue related with, related with it are discussed in the poem named. तो बिगमे, बिगैमी की समस्या और दी इशू, बिगैमी और इशू की समस्या रिलेटेड विद द इट इसके साथ में discussed in the poem named. इसका मतलब बिगैमी और उससे संबंधित जो समस्या है उस पोएम का नाम बताइएगा। तो उस पोएम का नाम है इनोक अर्डेन। क्या नाम है? इनोक अर्डेन। आगे लिखा है this poem is the story of a fisherman. जो टेनिसन ने कविता लिखी जिसमें फिशरमैन की कहानी है, हु रिटर्न्स, जो लौटता है लंबे अनुपस्थिति के बाद, लंबी अनुपस्थिति के बाद लौटता है और देखता है कि उसकी पत्नी जो है happily married to another man, देखता है कि उसकी पत्नी ने दूसरे व्यक्ति से प्रसन्नतापूर्वक शादी कर ली है। मतलब वो कौन सी टेनिसन की कविता है जिसमें फिशरमैन की कहानी है, मछुआरे की कहानी है, जिसमें वो लंबी अनुपस्थिति के बाद अपने घर लौटता है और तब देखता है कि उसकी पत्नी ने प्रसन्नता के साथ दूसरे के साथ में शादी कर ली। फिर भी ही डिसाइड्स, लेकिन फिर भी वो निश्चित करता है not to disturb her life. बेचारा कहता है कि मैं इनके जीवन को डिस्टर्ब नहीं करूंगा। कौन सी वो पोएम लिखी है? तो वो पोएम है इनोक अर्डेन ही पोएम है। कौन सी है? इनोक अर्डेन, जिसमें बिगैमी और इशू की समस्याएं हैं संबंधों की। आगे लिखा है Morte d'Arthur was published. Morte d'Arthur कविता जो है वो प्रकाशित हुई थी, हमने बताया था तुमको कब प्रकाशित हुई थी, 1842 में। आगे लिखा है फोर आइडिल्स, पांच आइडिल्स मतलब पांच कविता आइडिल्स, जैसे इनिड, निम्यू, इलेन और Guinevere appeared in one volume entitled Idylls of King. मतलब ये चार आइडल्स जो हैं इनिड, निम्यू, इलेन और ग्यूनवे ग्यूनवेरे, ये एक वॉल्यूम में प्रकाशित किए गए। एक टाइटल दिया गया आइडिल्स ऑफ द किंग। तो किस सन में ये चारों आइडिल्स प्रकाशित हुए? तो प्रकाशित हुए हैं अठारह सौ उनसठ में। और नाम इन चारों को, चारों इसमें आइडिल्स प्रकाशित हुए और इसे टाइटल इसे क्या दिया गया? Idylls of the King. Forty seven question, the Passing of Arthur is an extended form of. Passing of Arthur जो है वो एक्सटेंडेड फॉर्म है किसका? तो ये मॉर्टी डी आर्थर का एक्सटेंडेड रूप है। लेटर फोर मोर आइडल्स, बाद में और भी आइडल्स आए जैसे the Coming of Arthur, the Holy Grail, Pallas and Iter और पासिंग ऑफ आर्थर। मतलब और भी आइडल्स आए जैसे Coming of Arthur, the Holy Grail, Pallas and Iter, Passing of Arthur were included in Idylls of the King. राजा के आइडल्स में इंक्लूड किए गए। इट अपीयर्ड इन, ये कब दिखाई दिया? मतलब और भी जो आए, the Coming of Arthur, the Holy Grail, Pallas and Iter, the Passing of Arthur, और भी ये शामिल किए गए दी आइडल्स ऑफ किंग्स में। ये कब दिखाई दिए? तो दिखाई दिए 1869 में। मतलब ये जो Idylls of King of the King ये अठारह सौ उनसठ में प्रकाशित हुए थे। फिर अठारह सौ उनहत्तर में और भी आइडल्स शामिल किए गए दी कमिंग ऑफ आर्थर। पहले चार थे इनिड, निम्यू, इलेन और ग्यूनवेर, लेकिन और भी शामिल किए गए the Coming of Arthur, the Holy Grail, Pallas and Iter, the Passing of Arthur, ये 1869 में शामिल किए गए। आगे after the revised version of Idylls, Idylls के रिवाइज्ड वर्जन के बाद में दी अदर आइडल्स लाइक, जैसे दूसरे आइडल्स जैसे the Last Tournament in 1872, जैसे दी लास्ट टूर्नामेंट अठारह सौ बहत्तर में, जीरेंट एंड लिनेट इन अठारह सौ बहत्तर में, बैलिन एंड वैलम इन अठारह सौ पचासी में वर आल्सो इंक्लूड। मतलब अठारह सौ बहत्तर में दी लास्ट टूर्नामेंट शामिल किया गया, जीरेंट एंड लिनेट अठारह सौ बहत्तर में शामिल किया, वैलिन और वालम इन अठारह सौ पचासी में शामिल किया गया, वर आल्सो इंक्लूडेड, ये भी शामिल किए गए। It took near about twenty five years to complete the book, और इसको कम से कम पच्चीस साल लगे कंप्लीट होने में। The Idylls came in final form in, और तब आइडल्स अंतिम रूप में कब आया? अठारह सौ नवासी में। मतलब उनसठ से बहुत देर में पच्चीस साल लगे इन आइडल्स को, तब अंतिम रूप इसका आया एटीन हंड्रेड एट्टी नाइन। आगे लिखा है which play of Tennyson is not a play of historical trilogy.
कौन सा नाटक टेनिसन का हिस्टोरिकल ट्रिलॉजी नहीं है? Queen Mary, Harold Beckett, the Cup. तो ये है दी कप जो है टेनिसन का नाटक जो है हिस्टोरिकल ट्रिलॉजी नहीं है। आगे है as a playwright Tennyson was. Playwright के तौर पर टेनिसन थे, क्या थे? सफल थे या असफल थे या can not से कुछ कहा नहीं जा सकता, तो अनसक्सेसफुल थे। मतलब टेनिसन के तौर पर देखा जाए, टेनिसन को अगर नाटकों के तौर पर देखा जाए तो ये एक असफल नाटककार थे। नेक्स्ट टेनिसन्स सॉन सॉन्ग। टेनिसन का अंतिम जो कृति है, अंतिम जो इन्होंने रचना की वो की है इन्होंने क्रॉसिंग दी बार। कौन सी अंतिम रचना की? Crossing the bar. 53 who authored Higher Pantheism. कौन आथर्ड करता है हायर पैंथिज्म? पैंथेज्म। टेनिसन जो है वो हायर पैंथिज्म के बारे में लिखता है। कौन? Tennyson. The Lady of Shalott is a narrative poem that deals with the tragic love of Lady of Shalott. Shalott की लेडी जो है वो एक नैरेटिव पोएम है। द लेडी ऑफ सैलोट एक नैरेटिव पोएम है जो ट्रेजिक लव, जिसका ट्रेजिक लव है, किसके बारे ट्रेजिक लव है? लेडी ऑफ सैलोट जो है वो एक नैरेटिव पोएम है जो एक ट्रेजिक लव है। किसका ट्रेजिक लव है? तो Lady of Shalott is narrative poem that deals with the tragic love of Elaine. Elaine का जो प्रेम है उसकी ट्रेजिक लव का व्याख्यान किया है किस पोएम में? Lady of Shalott. Lady of Shalott में एक नैरेटिव पोएम है टेनिसन की जो इलेन के ट्रेजिक लव का व्याख्यान करती है। Fifty fifth question, fifty five question number fifty five, Sir Bedivere appear. Sir वे वेडिवियर किस में दिखाई देता है? तो मॉर्टी डी आर्थर में दिखाई देता है। जो वो राजा होते हैं आर्थर, उनका ये अंतिम बचा हुआ नाइट होता है। Next question 56, Morte d'Arthur was originally written in 1834 and was included in 1869 in Idylls of the King under the title. मतलब मोर्टी डी आर्थर वास्तविक रूप से 1834 में लिखा गया और अठारह सौ उनहत्तर में आइडल्स ऑफ किंग में शामिल किया गया, तब इसका टाइटल हो गया द पासिंग ऑफ आर्थर। मतलब पहले लिखा गया था मॉर्टी डी आर्थर 1834 में, लेकिन जब आइडल्स ऑफ द किंग में शामिल किया गया तब इसका टाइटल हो गया द पासिंग ऑफ आर्थर। अगला है what is the name of the sword given by the king to Sir Bedivere to throw into the lake. क्या नाम था उस तलवार को जो राजा के द्वारा दी गई थी सर वेडिवियर, उनका जो अंतिम सरदार बचा था, फेंकने के लिए लेक में? तो उस तलवार का नाम था एग एक्सकैलिबर। क्या नाम था? Excalibur, E X C A L I B E R, egg Excalibur.
नेक्स्ट है all the knights of the round table, all the knights of the round table are killed in the battle of Mordred at Lyones except. सारे सरदार जो है राउंड टेबल के मारे गए थे। युद्ध हुआ था जिसमें मॉर्ड्रेड के साथ में युद्ध हुआ था। लाइनेस, लाइनेस का यु-, लाइनेस में जब मॉर्ड्रेड के साथ, मॉर्ड्रेड के साथ में युद्ध हुआ था तो उसमें सारे सरदार मारे गए थे आर्थर के, सिवाय सर वेडिवियर के। चालीस की टेबल होती थी। आगे लिखा है the defence of Lucknow, the defence of Lucknow and Akbar's tomb are from the pen of, मतलब डिफेंस ऑफ लखनऊ और अकबर्स टॉम्ब ये किसने लिखे हैं? तो ये टेनिसन ने लिखा है। The defence of Lucknow and the Akbar's tomb ये लिखे गए हैं टेनिसन के द्वारा। आगे लिखा है Ulysses is a poem of action while Lotus Eaters is. Ulysses एक एक्शन की पोएम है, जबकि लोटस ईटर्स जो पोएम है वो एक पोएम है इन एक्शन की। मतलब यूलाइसिस जो है एक्शन की कविता है, जबकि लोटस ईटर्स जो है वो इन एक्शन की कविता है। आगे है Tennyson's Ulysses is a dramatic monologue in. Tennyson का यूलाइसिस एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है इन ब्लैंक वर्स में। किसमें है? ड्रामेटिक मोनोलॉग है और है किसमें? ब्लैंक वर्स में। आगे लिखा है who is the son of Ulysses, कौन यूलाइसिस का पुत्र है? तो हमने बताया था तुमको यूलाइसिस का पुत्र है Telemachus, Telemachus. Next 63, most blameless is he centred in the sphere of common duties, when I am gone he work his work I mine. मतलब most blameless is he, most blameless is he, बहुत ही ब्लेमलेस है वह, centred in the sphere of common duties, common duties के अंतर्गत स्फेयर में सेंटर्ड रहता है। व्हेन आई एम गॉन, जब मैं चला गया, ही वर्क हिज वर्क, तब भी वो अपना कार्य करता रहा, आई माइन, मेरे लिए। तो ये लाइनें जो हैं यूलाइसिस के द्वारा कही गई किसके बारे में? ये कही गई अपने पुत्र टेलीमैकस के बारे में यूलाइसिस ने कही हैं। Most blameless is he centred in the sphere of common duties, when I am gone he work his work I mine. Next, which poem of Tennyson is based on Homer's Odyssey and Dante Inferno. मतलब टेनिसन की कौन सी कविता होमर के ओडिसे, मतलब होमर एक कवि थे, उनकी एक रचना है ओडिसे और दांते की एक रचना है इन्फेर्नो, उस पर आधारित है। तो वो कविता इनकी है यूलाइसिस। कौन कविता है? यूलाइसिस। टेनिसन की जो यूलाइसिस कविता है वो होमर के ओडिसे पर और डांटे के इन्फर्नो पर आधारित है। Ulysses is the king of, Ulysses जो, अ, राजा है, कहाँ का राजा है? तो राजा है इथिका का। कहाँ का? इथिका का। इसका पुत्र जो है टेलीपैथस है। कौन है? टेलीमैकस, सॉरी टेलीमैकस पुत्र है और जो इथिका का राजा है। कौन? यूलाइसिस का।
यूलाइसिस। आगे है the poem come down O Maid, come down O Maid इसकी रचना की है टेनिसन ने। Find out the poem of Tennyson, इसमें कौन सी टेनिसन की है? तो इसमें सर गैल हेड जो है वो टेनिसन की है। बाकी प्रील्यूड तो विलियम वर्ड्सवर्थ की है, दी स्कॉलर जिप्सी दूसरे की है एंड्रो डेल सार्टो। तो इस तरीके से जो डॉक्टर सुधीर अरोरा की बुक थी उसके सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। बार बार इस वीडियो को देखें और आप सफल हों, यही हमारा उद्देश्य है। Thanks for watching.